madhyapradesh की कमलनाथ सरकार का एक महीना हुआ पूरा, इसमें कौन कौन से लिए गए अहम निर्णय। दोस्तों स्वागत है आपका Gyan Mitram News चैनल में और मैं हूं आपका ज्ञान मित्र kuldeep pandey. दर्शकों आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं हमारे madhyapradesh के मुख्यमंत्री कमलनाथ सरकार का एक महीना पूरा हो चुका है और उनका आज रिपोर्ट कार्ड हम आपके सामने समक्ष रखने जा रहे हैं कि उन्होंने कौन कौन सी प्रमुख योजनाओं पर madhyapradesh के प्रदेशवासियों को लाभ पहुंचाया है और कौन कौन सी योजनाओं को उन्होंने सुचारू रूप से चलाया है और कौन कौन से कार्य किए हैं। उन सब तमाम जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। यदि आपने अभी तक हमारे Gyan Mitram News चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह के लेटेस्ट अपडेट न्यूज़ तुरंत प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह के लेटेस्ट अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें। तो चलिए दोस्तों बिना समय का शुरू करते हैं आज का विषय जो कि संबंधित है madhyapradesh की कमलनाथ सरकार के रिपोर्ट कार्ड, एक महीने के रिपोर्ट कार्ड से क्या है पूरा मामला, आइए जान लेते हैं खबर को विस्तार से। दोस्तों आपको बता दें madhyapradesh सरकार ने कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ताओं को बड़ा तोहफा देने का मन बना लिया है, जिसके चलते कमलनाथ सरकार ने अब तक के बीते 30 दिनों में कर्ज माफी, पुलिसकर्मियों की साप्ताहिक अवकाश, गौशाला निर्माण और कन्या विवाह सहायता राशि 28,000 से बढ़ाकर 51,000 रुपये करने के वादे को पूरा किया है। साथ ही कांग्रेस ने कांग्रेस आई खुशियां लाई के स्लोगन को भी दे रही है। अब कांग्रेस सरकार ने कैबिनेट की बैठक में बड़े फैसले पर निर्णय लेते हुए कांग्रेसियों के खिलाफ दर्ज मामले को भी वापस लेने जा रही है। दोस्तों कांग्रेस का कहना है कि राज्य में बीते 15 साल से बीजेपी की सरकार थी। इस दौरान कांग्रेस समेत अन्य दलों ने नेताओं और कार्यकर्ताओं पर कई मामले दर्ज हुए हैं, उन्हें वापस लेने का फैसला किया जा रहा है। इसी के साथ कमलनाथ सरकार ने पूरे किए वचन। आइए अब बता देते हैं आपको एक महीने के अंदर कौन कौन से वचन उन्होंने अपने पूरे किए हैं, क्योंकि दर्शकों आपको बता दें कि एक महीने का वक्त जो है पूरा हो चुका है कांग्रेस सरकार को madhyapradesh में, और madhyapradesh में उन्होंने अब तक कौन कौन से फैसले लिए गए हैं तो हमको बताया 55 लाख किसानों को 12 दिसंबर 2018 तक का कर्ज माफ होगा। प्रदेश के पुलिसकर्मियों को साप्ताहिक अवकाश मिलना शुरू होगा। कन्या विवाह सहायता राशि 28,000 से बढ़ाकर 51,000 रुपये कर दी गई है। गौशाला निर्माण की प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है। दर्ज मामले वापस लेने पर बीजेपी ने किया विरोध। दोस्तों आपको बता दें कमलनाथ सरकार के फैसले पर बीजेपी ने सवाल उठाते हुए कहा है कि इस फैसले की आड़ में कांग्रेस अपराधियों को साथ दे रही है। और बीजेपी प्रवक्ता रजनीश अग्रवाल ने कहा है था कि कांग्रेस इतनी इसकी आड़ में गंभीर अपराध करने वाले अपराधियों पर दर्ज मुकदमे भी वापस ले सकती है, इसलिए कांग्रेस को ये भी सार्वजनिक करना चाहिए कि वह किस व्यक्ति को किस अपराध से मुक्त किया कर रही है और क्यों कर रही है, इसका पूरा कारण उन्हें बताना पड़ेगा। दर्शकों इस प्रकार से हमने इस वीडियो में आपको बताया कि madhyapradesh में कमलनाथ सरकार का एक महीना पूरा हो चुका है और एक महीने में उन्होंने कौन कौन सी योजनाओं को शुरू की है और कौन कौन से मुकदमों को वापस लिया है। उन्होंने कहा है कांग्रेस के जो व्यक्ति थे, जो कार्यकर्ता थे, उन्हें बीजेपी द्वारा जो जेल पहुंचाया गया था उनके मुकदमों को वापस लेने के लिए कार्रवाई उन्होंने शुरू कर दी है। दर्शकों, आशा करते हैं आपको हमारा आज का विषय अवश्य पसंद आया होगा। यदि पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि सभी जानकारी से लाभान्वित हो सकें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस तरह के लेटेस्ट अपडेट और madhyapradesh की न्यूज़ प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें जिससे इस तरह के लेटेस्ट अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें। दर्शकों, आज के इस वीडियो में इतना ही। हम फिर हाजिर होते हैं एक नए विषय के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।